हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी मैं फुस्वेंद आपके अपने चैनल एक्जामी स्टेशन पर स्वाखत करता हूं हो गया आगाज रण में यूग बदलने की तैयारी जीत उसी की होगी जिसका संघर से है जारी यह आज उपर लिखा देख पा रहे होंगे लिखा हुआ यू एक मार्ड अप्रेल से एक अप्रेल से इसके फांबरे जाने उसी की बिसे में यानि इसके पहले यह बैकर इसके पहले बैकंसी आई थी 2016 में यू पी-एशाई 2016में आए थे 3307 पता था था तहने फ कितनी 3502 पत आये थे उसमें कितना फोधा हुआ था स्टश है लाक तीस वह जारचशे फंपीस फंबْरे घय थे पायों के प्लिखेव और और उसमें सिलेक्शन कितना के हुआ था 2485 प्लस है चोवी सो पचासी या 86 लोगों को सिलेक्शन हुआ तो जिसका जैसे अगर 307 में 2485 का पर्षेंटेज निकाले तो यह आता है 75 पर्षेंट यानि 75 पर्षेंट फां अर नहीं यह 75 पर्षेंट पद ही भरे गया था यानि 307 में 2485 पसीपे बड़े गया थे जो की पूरे पर्षेंट का पचेत्र पर्षेंट 2485 अब यह थो 307 में 2485 बरे गये यानि 25 पर्षेंट में नहीं बरपाए यानि 25% पद खाली ही रहे गए यह पद नहीं बर पाएं अगर इसकी पहले पूरे इसकी जानकारी प्राप करते हैं अगर इसके कटाप की बात करो देखों जब कटाप गया था 200 मेल का 251.18 और फिमेल का 24.42 यह जनरल का यानि जनरल मेल का और जनरल फिमेल का कटाप कितना गया था 251.18 यह गया था मेल का और दो सब्सक्राप चाट कैसा टोचाइब अगर श्रोग पांप कर से अगर नहां नहीं गात कर देखों के वनोट करते हैं यहाँ पर एस्टी की यानि जो सबसे नीचे काश्ट होती है अगर उसकी बात करा तो उसको में सिर्फ एक पद भरा गया था कि ना मातर एक पद भरा गया थो वो भी जनरल में फाइट किया था तो यह हो गए अब देखो अगर उस समय का यानि यूपी एसाई 2016 में के के वल और हाल कितनी थी 50% अगर किसी भी एक सब्डेट ने आप 50% मांक नहीं ला पाती है तो आप यह पूरी बैकेंसी से बाहर हो जाएंगे क्या पूरी पेकंसी से बाहर हो जाएंगे जैसे यह लिखे प्रतेक बिशे पर 50% अंक लाना अनिवार था प्रतेक बिशे यानि ए यतने भी खने थेंखंडे तनिये खंडे थे गडित हें यह देखूं इधर घडित हिंधी मूल्वी ढि टिनर के 40 यहनिके 40 थे अर गडित के 40 अंब प्रतेक क्वेशचं डाünü कर था कितनली प्रतेक क्योंश्चिक ब्रतेक यह यानि टोटल कोशेनों कि संक्य के 160 दिक तर टोटल अंके कितने थे 400 टोटल अंकी की बात हो टोटल अंके 400 ते अगर उसमें सेम कंडीशन यह पेपर की 2021 के बैकन सिये उसकी भी सेम पूझीशन यहीं यह न इसमें देखो उवराल पासिंग मार् प्रतेक सब्जक्ट पर कितनी थी 50 परचंट थी कितनी थी 50 परचंट थी यह अब अगर इसकी बात करते हैं कि संथ 2021 में जो अभी बेकिंशी आई है 9534 पर उसमें कितनी क्या कठाफ है उसमें इसमिरे सिर्फ एक सटि अब इसमें 21 test अंकलान अनिवार में 33 इसमें निखी में 35 75 प्रस्ट अंकलान अनिवार है में 35 35 प्रस्ट निकालोगे तो यानि 14 कोश्चन है, यानि इसमें 14 कोश्चन आपके सही होना चाहिए, इसमें 14 कोश्चन सही होना चाहिए, एक सर्थ पूरी करने के लिए, अभी एक सर्थ पूरी करने के लिए 14 इसमें, 14 इसमें, 14 इसमें, 14 इसमें, कोश्चन बिलकुल सही होने चाहिए, देखो, तब आ आपको 400 परसंट और यानि 200 अंक आपको अनिवार हो जागि दिसरीуск सर्थ है कि एक साथ सभी में 50 पृतिसट परत्य यानि 200 और यानिवार गोला ऋम्स को संही है और ये sûr नौ्ह लाइजेसन के बाद और अपको 35% प्रतिसत अंक आनी चाहिए और 50% अंक आनी चाहिए यानि 200 अंक इसमें आने चाहिए और 14% हर एक सेक्षन में 14% सही होना चाहिए अगर बात करें तो देखो अगर इसकी बात की जाए UPSI 2016 में जो 3307 पताय थे तो उसकी अगर बात करें तो देखो पहले competition क्या था यूपी SI 2016 में competition था तब था एक seat पर एक seat पर 190 लड़के 190 91 लड़कों में competition था यानि अगर 6,396 में 307 का भाग दोगे तो आएगा 190 दसम लोग कुछ कर गया गया तो 190 प्लस 190 प्लस का मतलब 190 या 191 लड़कों में एक seat है यानि 190 लड़कों में 190 या 191 लड़कों में सिर्फ एक लड़के का selection होगा एक लड़का का selection होगा अब देखो अगर इस वाले विश्य की बात करें यानि कि अब जो normalization होने के बाद अब जो यह 2021 में कितना कठाप जाएगा तो देखो मैथ में 26-25-27 कोष्चन आपके सही होना चाहिए यानि अगर total बात करें total कोष्चन की संखे यानि कितने प्रस्ट ने सही होने चाहिए तो मैं 110 कोष्चन अगर 105-110 कोष्चन आपके सही हैं तो आपका इसमें सिलेक्शन हो जाएगा देखो मैथ में 25-26-27 प्रस्ट न्यानि 65-66 अंको होना चाहिए यह आपको लाना है यह एक्सपेंडेट कटाफ है यानि और रिजनिंग के अगर बात करें रिजनिंग में 30-32 प्रस्ट न्यानि 66-77 नंबर आपके आने चाहिए हिंदी में 30-35 प्रस्ट यानि यानि 62-63 नंबर आपके आना चाहिए अगर 2021 कटाफ की बात करें तो 280-285 के बीच में यानि इसमें मैगनिमम लिखा गया कि इससे ज्यादा कटाफ नहीं जागी यानि और अगर इसकी बात तो 110 कोश्चन अगर जिसके सही है तो उसका हरहाल में सिलेक्शन होगा इससे ज्या 103 कोश्चन गई थी यानि जिसके 102 से 103 कोश्चन थे उसका फाइनल सेलेक्शन हो गया था इसमें आप अगर 251 मां अंक हैं तो इसमें 2.5 का भाग देद हो गई तो यानि कोश्चन होगी संख्या आजाएगी कि यानि कि लमसम कितने कोश्चन सही होना चाहिए तो यह इससे न 2021 बात करें तो अनुमान जो बताया जा रहा है कि लमसम इसमें फाम होगी 15 यह 16 लांक के लमसम इसमें फाम बढ़े जाएंगे और अगर 15 यह 16 लांक फाम बढ़े जाते हैं तो उसके बावजूद एक सीट पर 158 यह 60 बच्चों का 158 बच्चों में एक बच्चे का सेलेक्श दोजार जो 21 की बैकिंसी है दोजार 21 की बैकिंसी में निगेटिव मार्किंग नहीं है यानि नकार आतमक अंक आपका नहीं काटा जाएगा और अगर बात करते हैं कि देखो इसमें दो कंडिशन दे रखा है कि हर सब्जेक्ट में 35 पर्चंट और ओवरहल 50 पर्चंट और 2016 इसकी पूरी बेसिक जानकारी ही कि 2016 में किया था और 2021 जो बैकिंसी है इसमें क्या था मैं किया था और अब जो 2021 की वेकिंसी आई है तो एक सीट पर में मिनिमिम्म कितने लोगों को फाइट करना होगा तो यह एक सो साथ में एक सो साथ लोगी फाइट करेंगे इससे ज्यादा नहीं जाएगे चलो यह आज पूरी यूपी ऐसा ही 2021 के जो पंचान में 134 बादें इसकी पूरी ब प्राइब चैनल कि अधिसम बनता है इसके क्या क्या सर्विस होते हैं इस इसम् knocks कार्क कि स्रेविस बताएगे हैं सिविल सिविल एसाई और पीएसी और एफ एस एस ओ इसमें तीन है फर्स्ट सेकेंड और थर्ड अगर इसकी ड्यूटी की बात करेंगी सिविल एसाई की ड्यूटी कैसी होती है और जो पीएसी कमांडर होता है उनकी ड्यूटी कैसी होती है और जो एफ एससो य उनकी डूटी कैसे होती है तो सबसे अगर मौज की डूटी है तो यह एक सबसे अच्छी डूटी यह है FSS की यानि फायर वालों की और उसके बाद PSE की और सबसे उसके बाद यह Civil SI की 24 hours यानि 24 घंटे की डूटी सिविल SI की और PSE की और FSS की इनकी कोई duty की लिमिट नहीं है कि यह जब कहीं अगर डंगंगा होगा तब इनको जाना होगा या कहीं आग वाग लग जाएगी तब FSS को जाना होगा अगर वहाँ पर अगर थोड़ी वह नार्माल आग लगती है तो वहाँ पर भी FSS को उसको नहीं जाना पड़ता जो इसके नीचे कांश्टेबाल होते हैं वो ही सब कारबार समाल लेते एंसको कागजी कारवाई करना होता है और अगर सिविल पुलिस की बात करें तो सिविल पुलिस को 24 hours की duty अगर इनकी अगर इन की posting की बीसे में मात करें इसकी posting क्रावंगी इसकीте करा करें और इसकी यहां पर द्यूटी मिल सकती है तो यहां पर मुझे द्यूटी मिल सकती है यानी जो इसका range है range का इसमें कोई criteria नहीं PSE और FSSो में सिर्फ home district छोड़ कर और इसमें criteria है कि आपको nearest यानि area range आपको इसमें नहीं दिया जाएगा और PSE और FSSो में area range खुब आराम से मिल जाएगा अगर fire service वालों का अगर आप से बगल में district को यह वहाँ fire service का center है तो वहाँ आपको duty म में भी ऐसे और seal police में ऐसा नहीं होगा अगर इनकी payment की बात करते हैं तो इनकी maximum payment आकर बात करते हैं तो तीनों की लंसम लंसम payment सेम होती है बट जो अन्य कमाई हैं उनमें थोड़ा बहुत difference होता है जो allowance TADA है उनमें थोड़ा बहुत अंतर होता है बांकि अगर सुक और chain की न सबसे जटिल सर्विस सिविल यानि UPSI जिसके डवल इस्टाल लगे होते हैं इनके भी डवल इस्टाल लगे होते हैं बट यह जाता duty कठी ने इनकी अपेच्छा यह अगर इसमें इनका 25% दिन में काम करना पड़ता है तो इनको पूरा 100 का 100% काम करना पड़ता है अगर इन करना एक जितनी भी टाफ रेंग की डिश्टिक होगी उनका टीए डीए यह सब कुछ हर डिश्टिक वाइज होता है तो यह देखो हो गई सिविल एसाई पेसी और एवससों की पूरी विश्य में जानकारी चलो अब यह